नमस्कार बच्चों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। तो अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं आपका चैप्टर नंबर सिक्स, जिसका नाम क्या है स्टूडेंट? linear programming problem, जिसको हम लोग शॉर्ट फॉर्म में क्या कहते हैं, एलपीपी। ओके, तो इस चैप्टर के अंदर आपको दो एक्सरसाइज दिए गए हैं, एक्सरसाइज 6.1 और एक्सरसाइज 6.2। ठीक है, ये दोनों एक्सरसाइज बहुत ही इजी है, बस आपको कंसेप्ट समझना है जो अभी मैं आपको बताने वाली हूँ। अगर आप एक बार ये कंसेप्ट समझ जाते हो तो दोनों ही एक्सरसाइज आपको बहुत ही आसान लगेंगे, क्योंकि पूरे लेसन के अंदर आपको यही करना है। देखो, पहला तो एलपीपी फॉर्मुलेट करना है, ठीक है। आपको वर्ड प्रॉब्लम्स दिए रहेंगे, उन्हें आपको मैथमेटिकल फॉर्म में लिखना रहेगा, और फिर आगे आपको क्या करना है, तो आपको एलपीपी दिया रहेगा, यानी मैथमेटिकल फॉर्म में दिया रहेगा, उसे आपको क्या करना रहेगा, सॉल्व करना रहेगा। ठीक है, तो पूरे चैप्टर में आपको बस दो ही चीज़ें करनी है, इसलिए बोल रही हूँ आप कंसेप्ट को समझ लीजिए, बाकी आगे का तो मैं आपको बताते जाऊँगी, आप करते जाओगे। ठीक है, तो अभी हम लोग यहाँ पे कंसेप्ट देखने वाले हैं, तो इसमें हम क्या-क्या सीखेंगे वो मैं आपको समझाती हूँ। देखो, यहाँ पर हम ये सीखेंगे कि एलपीपी का यूज़ किस लिए किया जाता है। ठीक है, ये जो एग्जाम्पल मैंने लिया हुआ है ना, इसकी हेल्प से मैं आपको बताऊंगी कि एलपीपी का क्या यूज़ होता है। ओके, और फिर इसमें कुछ टर्म्स होते हैं जिनका यूज़ हम लोग करते हैं, जैसे कि decision variables, objective function, constraints, non negativity constraints. तो ये सारी चीज़ें भी मैं आपको एक एक करके एक्सप्लेन करूंगी, क्योंकि जब आप ये एग्जाम्पल की हेल्प से समझते हो तो ये दिमाग में आपके जा कर के बैठ जाता है। वैसे मैं आपको थियरी में बता सकती हूँ कि डिसीजन वेरिएबल्स क्या होते हैं, ऑब्जेक्टिव फंक्शन क्या होता है, कंस्ट्रेंट्स क्या होते हैं, लेकिन क्या होगा ना, अभी तो आप समझ जाओगे पर बाद में भूल जाओगे। लेकिन वहीं अगर आप पूरा एक प्रॉपरली वे में समझोगे, एक एग्जाम्पल की हेल्प से समझोगे, तो वो आपको हमेशा याद रहेगा। ठीक है, तो चलिए समझते हैं। तो मान लीजिए कि कोई एक पर्सन है जिसको क्या करना है, बिजनेस स्टार्ट करना है इलेक्ट्रॉनिक्स का, मतलब एलसीडी और टीवी बेचने का उसको बिजनेस स्टार्ट करना है। ठीक है, अब आप ही सोचो, जब हम बिजनेस स्टार्ट करने के लिए निकलते हैं तो क्या हमारे पास अनलिमिटेड अमाउंट होता है, अनलिमिटेड पैसा होता है? नहीं, एक लिमिट में होता है, है ना। आपके पास पैसा एक लिमिट में होता है कि आपको इसी पैसे में जो करना है करना है। तो उसी तरीके से उस आदमी के पास पैसा कितना है, बस दस हज़ार रुपये ही है। दस हज़ार में उसको जो करना है वो कर सकता है, उससे ज़्यादा नहीं। ठीक है, दस हज़ार से कम किया तो भी चलेगा, लेकिन दस हज़ार के ऊपर नहीं जाना चाहिए। तो ये एक कंडीशन है, राइट। अब सुनिए, अगर वो एलसीडी और टीवी समझिए दस हज़ार में खरीदता है तो उसको रखने के लिए कोई ना कोई जगह चाहिए होगी, है ना। अभी जो उसके पास जगह है उसकी स्टोरेज कैपेसिटी कितनी है, बस बीस ही है। मतलब वो कितना सामान उसमें रख सकता है, बस बीस सामान ही रख सकता है।
है कि नहीं? ऐसा तो नहीं है कि उसने सामान खरीदा और लाते लाते उसका सामान बिक जाएगा, नहीं, उसको रखना पड़ता है, है ना, एक प्लेस होता है जहाँ पे सामान को रखना पड़ता है। तो उसकी स्टोरेज कैपेसिटी कितनी है? 20 की ही है। मतलब वो एलसीडी और टीवी कितना रख सकता है? 20 ही रख सकता है, ठीक है। या तो 20 एलसीडी रख सकता है या फिर 20 टीवी रख सकता है या फिर, अ, ये दोनों को मिला करके 20 सामान वो उसमें रख सकता है, ठीक है। तो ये दोनों क्या है? कंडीशंस है। उस आदमी को जो करना है इन्हीं दोनों कंडीशंस को ध्यान में रख के करना पड़ेगा, है ना। अब इधर ध्यान देना, एक एलसीडी का कॉस्ट कितना है? पाँच सौ रुपये, और एक टीवी का कॉस्ट कितना है? हंड्रेड रुपये, ओके। और एक एलसीडी के ऊपर उसको प्रॉफिट कितने का होता है? पचास रुपये का, और टीवी के ऊपर उसको प्रॉफिट होता है पंद्रह रुपये का। अब आप ही सोचो कि आप एक बिजनेसमैन हो तो आपका मेन मोटिव क्या होता है? प्रॉफिट ज़्यादा से ज़्यादा कमाना, है ना। हम लोग क्या चाहेंगे? कॉस्ट को कम करें और प्रॉफिट ज़्यादा से ज़्यादा कमाएँ, ठीक है। कोई भी बिजनेसमैन है, कोई भी कंपनी है, कोई भी इंडस्ट्री है, सबका यही मकसद होता है कि हमको ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट मिलना चाहिए। तो उसी तरीके से इस आदमी ने भी सोचा कि मुझे कैसे ज़्यादा प्रॉफिट मिल सकता है, मैं एलसीडी खरीदूं कि टीवी खरीदूं या फिर दोनों मिला करके खरीदूं, है ना। तो उसके लिए उसने क्या किया, कुछ केसेस बनाए। जैसे पहला केस उसने क्या बनाया, सुनिएगा। देखिए, एलसीडी और टीवी दोनों में से प्रॉफिट किस में ज़्यादा हो रहा है? तो एलसीडी में ज़्यादा प्रॉफिट हो रहा है, टीवी में कम हो रहा है। तो उसने क्या सोचा कि क्यों ना मैं बस एलसीडी ही खरीदूं क्योंकि इसके ऊपर मुझे ज़्यादा प्रॉफिट मिलेगा, है ना। तो उसने टीवी नहीं खरीदा, बस एलसीडी ही खरीदा। तो अब बताइए दस हज़ार में वो कितना एलसीडी खरीद पाएगा? कितना एलसीडी खरीद पाएगा? दस हज़ार रुपये उसके पास, एक एलसीडी का कॉस्ट कितना है? पाँच सौ रुपये। तो कितने नंबर ऑफ एलसीडी वो खरीद पाएगा इतने में? तो इसको आप कैंसिल करो, ट्वेंटी एलसीडी वो खरीद पाएगा दस हज़ार रुपये में। और उसकी स्टोरेज कैपेसिटी भी कितनी है? ट्वेंटी की ही है, यानी वो ट्वेंटी तो खरीद लेगा, ठीक है। तो अभी इस कंडीशन में उसका प्रॉफिट कितना होगा? अगर वो बस एलसीडी ही खरीदता है, टीवी नहीं खरीदता है, तो उसको कितने का प्रॉफिट मिलेगा? ट्वेंटी इंटू एलसीडी के ऊपर प्रॉफिट कितना है? पचास रुपये, मल्टीप्लाई करो वन थाउजेंड रुपीज़, ओके। उसको प्रॉफिट कितने का होगा? वन थाउजेंड रुपीज़ का होगा, ठीक है, अगर वो बस एलसीडी के ऊपर इन्वेस्ट करता है तो। अब उस आदमी ने थोड़ा और दिमाग लगाया, क्योंकि इसकी कोशिश क्या है कि वो प्रॉफिट को कैसे भी करके मैक्सिमाइज करे, ओके। तो उसने सोचा कि क्यों ना मैं बस टीवी ही खरीदूं, ऐसा हो सकता है कि इसमें मेरा प्रॉफिट ज़्यादा हो जाए, ठीक है। तो उसने क्या सोचा, दूसरा केस उसने बनाया ओनली टीवी का। वो अभी एलसीडी नहीं लेता है, बस टीवी लेता है, ठीक है।
तो अभी दस हज़ार में वो कितने नंबर ऑफ़ टीवी खरीद पाएगा? दस हज़ार में कितना खरीद पाएगा? एक टीवी का दाम कितना है? सौ रुपया है तो दस हज़ार में कितना खरीद पाएगा? सौ टीवी वो खरीद पाएगा। लेकिन क्या वो सौ टीवी खरीद लेगा तो रखेगा कहाँ पे? आप ही सोचिए कहाँ रखेगा? स्टोरेज कैपेसिटी तो बस बीस की ही है, तो फिर वो बस बीस ही टीवी खरीदेगा, ठीक है। तो अभी इसमें उसको प्रॉफिट कितने का होगा? प्रॉफिट कितने का होगा उसको? तो एक टीवी के ऊपर प्रॉफिट कितना? पंद्रह रुपए। तो बीस टीवी के ऊपर प्रॉफिट कितना हो जाएगा? यहाँ पे तीस और ये वाला ज़ीरो, मतलब यहाँ पे उसको प्रॉफिट हो रहा है थ्री हंड्रेड का। तो यहाँ पर आपने एक चीज़ गौर की, देखो जब वो बस एलसीडी ले रहा था तो उसको इतना प्रॉफिट हो रहा था, अगर वो टीवी ले रहा है तो उसको इतना ही प्रॉफिट हो रहा है। फिर उसने एक और केस बनाया, ठीक है। देखो हर बार जो प्रॉफिट है ना वो अलग अलग आ रहा है। देखना अभी तीसरे केस में प्रॉफिट कुछ और ही आएगा। अभी वो क्या सोचता है ना कि क्यों ना मैं दोनों को कंबाइन करके लूँ, मे बी कि प्रॉफिट ज़्यादा हो जाए, है ना, इन दोनों से ज़्यादा हो जाए, ठीक है। तो उसने फिर से दिमाग लगाया और अब की बार वो कहता है कि मैं ना दस एलसीडी लूँगा और दस टीवी लूँगा, ठीक है, ऐसा उसने बोला। तो अभी इस कंडीशन में इसका प्रॉफिट कितना होगा? लेकिन एक और चीज़ हमको ध्यान रखना है, इन्वेस्टमेंट। उसके पास बस दस हज़ार रुपये ही है, तो क्या वो दस हज़ार में दस एलसीडी और दस टीवी खरीद सकता है? पहले ये तो हम चेक कर लेते हैं। तो देखिए एक एलसीडी का कॉस्ट कितना है? पाँच सौ रुपये, तो दस का कितना हो जाएगा? पाँच हज़ार, ठीक है। तो यहाँ पे एलसीडी तो उसने पाँच हज़ार खरीद लिया, दस टीवी खरीदने की बात कर रहा है तो एक टीवी का इतना दाम है, दस का एक हज़ार हो जाएगा, यानी छः हज़ार में वो सब कुछ कर लेगा, है ना। छः हज़ार में ये दोनों चीज़ें आ जाएंगी, मतलब वो दस एलसीडी और दस टीवी खरीद सकता है, ठीक है। तो अभी इस कंडीशन में उसका प्रॉफिट कितना होगा वो हम लोग चेक करते हैं। तो देखिए एलसीडी के ऊपर प्रॉफिट कितना है? पचास रुपये का, एक के ऊपर पचास रुपये का है। कितना एलसीडी खरीद रहा है? दस खरीद रहा है, तो यहाँ पे ten into five ten into fifty हो जाएगा, प्लस दस टीवी खरीद रहा है, एक टीवी के ऊपर प्रॉफिट कितना है? पंद्रह रुपये का। अभी इसको आप थोड़ा सिंप्लीफाई करो, टेन फाइव ज़ा फिफ्टी होता है, ओके, टेन फाइव ज़ा फिफ्टी और ये वाला ज़ीरो यहाँ पे five hundred plus ten into fifteen करेंगे तो वन फिफ्टी, यानी सिक्स हंड्रेड एंड फिफ्टी। तो यहाँ पे उसका प्रॉफिट कितना आया? सिक्स हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़, है ना। देखो यहाँ पे थ्री हंड्रेड आया, यहाँ पे सिक्स फिफ्टी, यहाँ पे वन थाउजेंड, हर बार प्रॉफिट चेंज हो रहा है। अभी अगर वो आगे और भी केसेस बनाएगा तो वहाँ पे भी उसका जो प्रॉफिट है वो चेंज होगा। तो वो कौन सा, मतलब वो डिसाइड कैसे करे, क्योंकि वो बार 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 ऐसे करता रहेगा तो आप ही सोचो ना उसका टाइम कितना वेस्ट होगा। यहाँ पे तो थोड़ा सा ही अमाउंट है, लेकिन अगर यही ज़्यादा में रहा तो कोई बहुत बड़ा बिजनेस है तब तो उसको दिन भर यही करने में निकल जाएंगे, वो केसेस बनाता रहेगा, केसेस बनाता रहेगा, है ना। तो इसके लिए कोई ना कोई मेथड होना चाहिए इसको सॉल्व करने के लिए, जो इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर दे, हमारे प्रॉफिट को मैक्सिमाइज कर दे, यानी हमको ये बता दे कि हमको कितना एलसीडी, कितना टीवी खरीदना चाहिए जिससे हमको मैक्सिमम प्रॉफिट हो, राइट।
तो इसका जवाब हमको कौन देता है? एलपीपी। कौन देता है? एलपीपी, ठीक है। एलपीपी का काम क्या होता है स्टूडेंट? तो increase the profit and reduce the cost, ठीक है। प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करना और कॉस्ट को क्या करना, मिनिमाइज करना, ठीक है। ये किसका काम होता है? एलपीपी का। मतलब एलपीपी ऐसे ही प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में हमारी हेल्प करता है, क्योंकि ऐसे करके हम केसेस बनाते रहेंगे तो कितना बनाएंगे, आप ही सोचिए। अभी वो क्या सोचेगा, बिजनेसमैन क्या सोचेगा, चलो ग्यारह एलसीडी ले लेते हैं, नौ टीवी ले लेते हैं, ठीक है। फिर अगला केस बनाएगा, उसके बाद वो सोचेगा बारह इसको ले लेते हैं, आठ इसको ले लेते हैं, तो ऐसे करके वो केसेस बनाता रहेगा, पूरा टाइम तो इसी में चला जाएगा, केसेस बनाने में ही चला जाएगा, है ना। तो इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए ये टेक्निक आई है linear programming problem. Okay, समझ में आया आपको? अब ये जो सारे कंडीशंस हैं इनको हम लोग क्या करते हैं, एक मैथमेटिकल फॉर्म में लिखते हैं। ओके, किसमें लिखते हैं? मैथमेटिकल फॉर्म में। तो कैसे लिखेंगे ये तो आप समझ गए ना कि एलपीपी का यूज़ किस लिए किया जाता है और कहाँ पे ये ज़्यादा करके यूज़ होता है, तो इंडस्ट्रीज़ और गवर्नमेंट सेक्टर्स में, और भी अलग-अलग प्लेसेस है जहाँ पर ये एलपीपी का यूज़ होता है, ठीक है। तो इसको आप मैथमेटिकल फॉर्म में कैसे लिखोगे, चलो लिखते हैं हम। और यहाँ पे ये जो टर्म्स है ना, decision variables, objective function, constraints, non negativity constraints, ये भी अभी आपको समझ में आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है। बस आप थोड़ा सा वेट करो, ये भी आप समझ जाओगे। तो देखो हम यहाँ पे कंसिडर कर लेते हैं कि एलसीडी उसने एक्स नंबर ऑफ एलसीडी खरीदा और वाई नंबर ऑफ टीवी खरीदा, ठीक है। हमने क्या कंसिडर किया कि वो जो आदमी है उसने एक्स नंबर ऑफ एलसीडी खरीदा और वाई नंबर ऑफ टीवी खरीदा। तो ये जो एक्स और वाई हमने कंसिडर किया है ना, इसी को हम क्या कहते हैं स्टूडेंट, डिसीजन वेरिएबल्स कहते हैं, ठीक है। डिसीजन वेरिएबल्स किसको कहते हैं? ये जो एक्स और वाई है इन्हीं को हम कहते हैं डिसीजन वेरिएबल्स। ओके, क्लियर हो गया। अब नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव फंक्शन क्या है? तो ऑब्जेक्टिव फंक्शन हम कैसे बनाते हैं सुनिएगा। ऑब्जेक्टिव फंक्शन को हम डिनोट करते हैं जेड से। किससे? जेड से, ऐसे जेड। ओके, अब देखो उसने कितना एलसीडी खरीदा, एक्स नंबर ऑफ एलसीडी खरीदा। एक एलसीडी के ऊपर उसको प्रॉफिट कितने का हो रहा है, पचास रुपए का। तो टोटल प्रॉफिट कितना हो जाएगा, फिफ्टी इंटू एक्स, है ना, मतलब फिफ्टी एक्स। एलसीडी के ऊपर इसको इतने का प्रॉफिट होगा, प्लस कितने नंबर ऑफ टीवी खरीदा, वाई, प्रॉफिट कितना हो रहा है एक के ऊपर, पंद्रह रुपए। तो टोटल प्रॉफिट कितना हो जाएगा टीवी का, फिफ्टीन इंटू वाई, यानी फिफ्टीन वाई। तो इसी को हम क्या कह देते हैं स्टूडेंट, ऑब्जेक्टिव फंक्शन। यानी ये क्या है, ऑब्जेक्टिव फंक्शन ही है ना। हमको क्या करना है, प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करना है, राइट। तो ये आपका क्या हो गया, ऑब्जेक्टिव फंक्शन। ओके, क्लियर है इतना। अब उसके बाद हम नेक्स्ट किसकी बात करेंगे, कंस्ट्रेंट्स की। तो कंस्ट्रेंट मतलब क्या होता है, कंडीशंस। ओके, क्या होता है, मैं यहाँ पे लिखती हूँ, देखो कंस्ट्रेंट्स यानी क्या होता है, कंडीशंस। आपको कुछ कंडीशंस दिए रहेंगे, उन्हीं कंडीशन के अकॉर्डिंग आपको काम करना पड़ेगा। जैसे इस आदमी के पास देखो दो कंडीशंस थी। पहला, उसके पास बस दस हज़ार ही है, उससे ज़्यादा वो खर्चा कर ही नहीं सकता। और दूसरा, स्टोरेज कैपेसिटी कितनी है? ओनली ट्वेंटी, मतलब बीस सामान से ज़्यादा वो रख ही नहीं सकता क्योंकि उसके पास उतनी जगह ही नहीं है। तो ये दोनों क्या है? कंस्ट्रेंट्स हैं, राइट। अभी इसको आप लिखोगे कैसे? तो यहाँ पर आप ध्यान देना, देखो इसको हम लोग ना इन इक्वेशन के फॉर्म में लिखते हैं। इन इक्वेशन आपको पता है ना, इक्वेशन तो आपको पता है, ऐसे इक्वल का साइन आता है, राइट। लेकिन इन इक्वेशन में लेस देन और ग्रेटर देन का साइन आता है, ओके। वैसे ये वाला जो इन इक्वेशन का चैप्टर है ना, ये आपके इलेवेंथ स्टैंडर्ड में था, ठीक है। तो यहाँ पर आप ध्यान देना, हमने क्या कंसिडर किया है कि उस आदमी ने एक्स नंबर ऑफ एलसीडी खरीदा और एक एलसीडी का कॉस्ट कितना है 500, तो टोटल कॉस्ट कितना हो जाएगा एलसीडी का 500 इंटू एक्स यानी 500x। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं 500x प्लस, अब यहाँ पर देखिएगा उसने कितने नंबर ऑफ टीवी खरीदा, तो वाई नंबर ऑफ टीवी खरीदा, कॉस्ट कितना है एक का 100, तो टोटल कॉस्ट कितना हो जाएगा 100 वाई, ठीक है। अभी ये दोनों मिला करके कितना होना चाहिए, दस हज़ार ही होना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो इसको आप लिखोगे कैसे, इस तरीके से 500x plus hundred Y is less than और इक्वल टू टेन थाउजेंड। मतलब अगर टेन थाउजेंड हुआ ये दोनों का कॉस्ट मिला करके तो भी चलेगा, लेकिन उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। समझ में आया? उससे कम रहा तो भी चलेगा, टेन थाउजेंड रहा तो भी चलेगा, लेकिन उसके आगे नहीं जाना चाहिए, है ना। इसका मतलब तो यही हुआ लेस देन और इक्वल टू टेन थाउजेंड। तो ये क्या हो गया आपका कंस्ट्रेंट ही है ना, कंडीशन ही है ना। तो ये कौन सा कंस्ट्रेंट है, इन्वेस्टमेंट कंस्ट्रेंट है। कौन सा, इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट कंस्ट्रेंट। अभी इसको हम लोग छोटा भी कर सकते हैं, तो देखो हंड्रेड से डिवाइड कर देते हैं सब में, तो यहाँ पे अगर हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, फाइव एक्स आएगा, राइट। यहाँ पे करेंगे तो वाई आएगा लेस देन और इक्वल टू, यहाँ पे अगर हंड्रेड से करेंगे तो क्या आ जाएगा, हंड्रेड। ओके, हंड्रेड से डिवाइड किया हमने हर एक टर्म को, तो इस तरीके से हमको एक इक्वेशन मिला, राइट। इसको आप लिख दीजिए इक्वेशन नंबर वन, ठीक है। इतना समझ में आया। अभी एक और यहाँ पे कंडीशन है स्टोरेज कैपेसिटी की, मतलब एलसीडी और टीवी मिला करके 20 से ज़्यादा नहीं होने चाहिए, ठीक है। तो उसने कितने नंबर ऑफ एलसीडी खरीदा, एक्स नंबर ऑफ एलसीडी खरीदा, टीवी कितने नंबर ऑफ खरीदा, तो वाई नंबर ऑफ टीवी खरीदा। अभी ये दोनों मिला करके x plus Y is less than और इक्वल टू ट्वेंटी, यानी ये ट्वेंटी से कम रहे तो भी चलेगा, ट्वेंटी के इक्वल रहे तो भी चलेगा, लेकिन उसके आगे नहीं जाना चाहिए, ठीक है। तो ये आपका हो गया कौन सा कंस्ट्रेंट है, ये स्टोरेज कंस्ट्रेंट, ठीक है।
स्टोरेज कंस्ट्रेंट, इसको आप लिख सकते हो इक्वेशन नंबर टू, ठीक है। समझ में आ रहा है ना? देखो ये आपका वन हो गया, ये आपका टू हो गया। अब उसके बाद यहाँ पे ये कंस्ट्रेंट तो आप समझ गए, यहाँ पे दो ही कंडीशंस दिए गए थे, दोनों हमने लिख दिए, ठीक है। अब नेक्स्ट यहाँ पे क्या है, नॉन निगेटिविटी कंस्ट्रेंट। तो ये क्या होता है, देखिएगा, ये जो x है क्या ये निगेटिव हो सकता है? देखो या तो ये होगा ही नहीं, लेकिन अगर होगा तो कोई ना कोई इसका नंबर होगा। समझ में आया? तो इसको आप कैसे लिखोगे, इस तरीके से, x is greater than और इक्वल टू ज़ीरो, और फिर ये जो y है नंबर ऑफ टीवी, ये भी क्या होगा, ग्रेटर देन और इक्वल टू ज़ीरो। या तो ये होंगे ही नहीं, अगर होंगे तो कुछ ना कुछ होंगे, मतलब निगेटिव माइनस तो हो ही नहीं सकते। समझ में आ रहा है आपको? तो ये होता है नॉन निगेटिविटी कंस्ट्रेंट, सब में आएगा। एक्सरसाइज 6.1 में आप देखोगे, ये तो हमको पक्का लिखना ही पड़ता है, आप तो इसको याद ही कर लो, ठीक है। समझ में आया? एक बार मैं आपको फिर से फटाक से रिवाइज करवा देती हूँ। डिसीजन वेरिएबल्स मतलब क्या, जो हम लोग एक्स और वाई को कंसिडर करते हैं उनको हम क्या कहते हैं, डिसीजन वेरिएबल्स कहते हैं। ऑब्जेक्टिव फंक्शन मतलब क्या, हमारा ऑब्जेक्टिव क्या होता है, प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करना, तो यही ये हो गया ऑब्जेक्टिव फंक्शन। अगर कॉस्ट रहता तो कॉस्ट को मिनिमाइज करने की कोशिश करते तो वो वहाँ पे कॉस्ट हो जाता हमारा, मतलब ऐसे करके हम एक इक्वेशन बनाते हैं और उसको हम क्या कहते हैं, ऑब्जेक्टिव फंक्शन, ठीक है। फिर कंस्ट्रेंट मतलब क्या, कंडीशंस जो यहाँ पे है, राइट। फिर लास्ट में क्या है, नॉन निगेटिविटी कंस्ट्रेंट, यहाँ पे आप देख ही पा रहे हो, है ना। समझ में आ रहा है क्या? अगर आपने इतना समझ लिया तो बस समझ लीजिए कि आपका यहीं पे कंसेप्ट खत्म हो गया, ठीक है। अब आप एक्सरसाइज 6.1 को स्टार्ट कर सकते हो। अब लास्ट में मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहूँगी, इसको आप प्रॉपर वे में कैसे लिखोगे, क्योंकि ऐसे थोड़ा ना लिखा जाता है, एक प्रॉपर वे में लिखना चाहिए, है ना। तो लिखेंगे हम यहाँ पे, देखो ये, अ, हमें क्या करना है, इस प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करना है, तो ऐसे आपको लिखना चाहिए। एलपीपी यहाँ पे क्या होगा, ध्यान देना, ऐसे क्या लिखेंगे, maximise, maximise Z is equal to fifty x plus fifteen Y. यानी हमें क्या करना है, प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करना है, पर इन कंडीशंस को, इन कंस्ट्रेंट को ध्यान में रखकर, ऐसा नहीं कि इनको इधर ही छोड़ दिया और प्रॉफिट को चल दिया हम मैक्सिमाइज करने, तब तो वो गलत हो जाएगा। हमें इन कंडीशंस का भी तो ध्यान रखना है, ओके। तो यहाँ पे आपको लिखना है सब्जेक्ट टू कंस्ट्रेंट लिखेंगे, सब्जेक्ट टू कंस्ट्रेंट, कौन कौन से कंस्ट्रेंट है आप लिख दीजिए। पहला वाला ये है five x plus y is less than और इक्वल टू हंड्रेड, और दूसरा कंस्ट्रेंट ये है x plus y is less than और इक्वल टू ट्वेंटी, और तीसरा में ये दोनों को लिख दीजिए x is greater than और equal to zero and y is greater than और इक्वल टू ज़ीरो, ठीक है। तो आपको बस इतना ही करना है, जो आपका एक्सरसाइज 6.1 है ना, उसमें बस इतना ही करना है, ठीक है। आपको क्वेश्चंस तो बहुत बड़े-बड़े दिखेंगे, लेकिन उनका आंसर छो-, बहुत छोटा होगा, इस बार बहुत छोटा होगा। वैसे तो नॉर्मली अगर देखा जाए तो क्वेश्चंस छोटे होते हैं और उनका सॉल्यूशन बहुत बड़ा होता है, लेकिन यहाँ पे एक्सरसाइज 6.1 की ही मैं बात कर रही हूँ, बस 6.1 की, ठीक है। तो इसमें ना आपको क्वेश्चंस इतने बड़े बड़े रहेंगे, इतना मेरा तो बोर्ड ही भर जाएगा, ऐसे करके मैं लिखूंगी ना बोर्ड भर जाएगा, ठीक है। और उसके सॉल्यूशंस आप देखोगे तो इतने में ही उसका सॉल्यूशन हो जाएगा, ठीक है। लेकिन और भी हमको वर्किंग करनी पड़ेगी, टेबल बनाना पड़ेगा और भी सब कुछ लिखना पड़ेगा, तो वो मैं आप लोग को समझाऊंगी कैसे करना है, क्या करना है। अभी के लिए आपको ये कंसेप्ट समझ में आया है ना, एलपीपी का यूज़ किस लिए हम लोग करते हैं और इसमें कौन-कौन से टर्म्स होते हैं, राइट। और यहाँ पर मुझे आपको एक और चीज़ बताना था, जैसे इसका नाम क्या है स्टूडेंट, linear programming problem. तो लीनियर क्यों? क्योंकि यहाँ पे हम जितने भी इक्वेशंस या फिर इन इक्वेशंस की बात करेंगे वे सभी क्या होंगे, लीनियर। लीनियर मतलब क्या होता है, वेरिएबल का डिग्री क्या होना चाहिए, वन होना चाहिए, है ना। यहाँ पे देखो वेरिएबल का डिग्री क्या है, वन है, यानी ये हो गया आपका लीनियर। और प्रोग्रामिंग मतलब क्या होता है, प्रोग्रामिंग मतलब जैसे हम लोग कैसे प्रोग्रामिंग करते हैं, कुछ प्लान करते हैं स्टेप बाय स्टेप, ठीक है। तो इसमें हम सेम उसी तरीके से करते हैं, जैसे सबसे पहले ऑब्जेक्टिव फंक्शन करते हैं, उसके बाद कंस्टेंट आता है, फिर नॉन निगेटिविटी कंस्टेंट आता है। समझ में आ रहा है आपको? तो ये हो गया प्रोग्रामिंग, मतलब हम यहाँ पे प्लान कर रहे हैं कि कैसे हम लोग अपने प्रॉफिट को मैक्सिमाइज कर सकते हैं और कॉस्ट को मिनिमाइज कर सकते हैं, ठीक है। और प्रॉब्लम मतलब क्या, आपको एक प्रॉब्लम दिया रहेगा उसको आप सॉल्व करो, समझ में आया? तो ये होता है linear programming problem, ठीक है। तो ये था इसका पूरा बेसिक कंसेप्ट, I hope कि आपको समझ में आया होगा, ठीक है। तो इस वीडियो को हम लोग यहीं पे फिनिश करते हैं। अभी जो हमारा नेक्स्ट लेक्चर होगा उसमें हम लोग एक्सरसाइज 6.1 को स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो आप लोग एक काम करो, सबसे पहले तो यहाँ पे मैंने जितने भी कंसेप्ट्स बताए हैं उसको अच्छे से पढ़ो, कुछ भी अगर समझ में नहीं आया तो फिर से इस वीडियो को देखिए, ठीक है। लेकिन कंसेप्ट को आप पूरा अच्छे से समझिए, ठीक है। तो चलिए अभी हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, धन्यवाद।